आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि 2018 के अंदर अरुणाचल प्रदेश का physical cut off SSC GD का क्या रहा था और फाइनल मेरिट जो है वो कितना पे लगा था। और फ्रेंड्स इस वीडियो के माध्यम से हम ये भी बताएंगे कि 2022 के अंदर जो है वो फाइनल मेरिट कितना पे लगने वाला है। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप ध्यान से देख रहे हैं फ्रेंड्स तो ये अरुणाचल प्रदेश का जनरल डिस्ट्रिक्ट एरिया का कटअप है। तो एससी का कटअप 40 पे गया है, एसटी का 33 पे, और रिटायर्ड सर्विस में जो सॉरी फ्रेंड्स जो ओबीसी है उसका 42 पे और जनरल है उसका 35 पे। रिटायर्ड सर्विसमैन यानी कि ईएसएम का यहाँ से सीट नहीं था। फ्रेंड्स आगे देख लेते हैं। फ्रेंड्स यदि आगे हम देखें बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट एरिया की, तो फ्रेंड्स बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट एरिया के अंदर जो है वो केवल जनरल का सीट था, वो भी इसका कटअप जो है वो 35 पे लगा था। अब देखते हैं फाइनल मेरिट जो है वो कितना पे गया था। तो फ्रेंड्स फाइनल मेरिट की बात कर लें तो सबसे पहले देखते हैं पोस्ट नंबर ए की। पोस्ट नंबर ए जो है वो बीएसएफ को इंडिकेट कर रहा है फ्रेंड्स, ये बीएसएफ को इंडिकेट कर रहा है, ध्यान रखिएगा। तो जनरल डिस्ट्रिक्ट एरिया की बात करें एस टी सैंतीस, ई एस एम के कोई सीट नहीं था, यू आर जो है वो चालीस पे गया है। फ्रेंड्स बात कर लेते हैं पोस्ट नंबर बी की। तो पोस्ट नंबर बी जो है फ्रेंड्स वो आपको इंडिकेट कर रहा है सी एस एफ, ठीक है फ्रेंड्स, सी एस एफ को ये इंडिकेट कर रहा है। तो बात कर लेते हैं सी एस एफ के कटअप क्या रहा था। तो सी एस एफ के जनरल डिस्ट्रिक्ट एरिया की बात करें तो एस टी का तैंतीस रहा, ई एस एम का कोई सीट नहीं था, यू आर का अड़तीस पे रहा है। अब देखते हैं पोस्ट नंबर सी की। तो फ्रेंड्स पोस्ट नंबर सी का अगर देखें तो पोस्ट नंबर सी जो है आपको इंडिकेट कर रहा है सी आर पी एफ, ठीक है फ्रेंड्स, सी आर पी एफ को ये इंडिकेट कर रहा है। तो सी आर पी एफ की बात कर लेते हैं, जनरल डिस्ट्रिक्ट एरिया से एस सी का कोई सीट नहीं था, एस टी का तैंतीस पे रहा, ई एस एम का कोई सीट नहीं था, ओ बी सी का सीट नहीं था, अनरिजर्व का जो है वो पैंतीस पे लगा है। अब बात कर लेते हैं फ्रेंड्स पोस्ट नंबर डी के। पोस्ट नंबर डी जो है वो आपको एस एस बी इंडिकेट कर रहा है, ठीक है फ्रेंड्स, एस एस बी को इंडिकेट कर रहा है। तो एस एस बी के अंदर जो है बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट एरिया के अंदर एस टी का कोई सीट नहीं था, ई एस एम का सीट नहीं था, यू आर का सीट नहीं था। वहीं एस एस बी के अंदर जनरल डिस्ट्रिक्ट एरिया की बात करें तो एस टी का चौंतीस, ई एस एम का कोई सीट नहीं था, यू आर का उनचालीस पे लगा है। अब बात कर लेते हैं पोस्ट नंबर ई की। फ्रेंड्स पोस्ट नंबर ई जो है वो आपका I T B P indicate कर रहा है, ठीक है फ्रेंड्स, I T B P को इंडिकेट कर रहा है। तो I T B P के अंदर देख लेते हैं बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट एरिया की, तो एस सी का कोई सीट नहीं था, एस टी का तैंतीस पे लगा, ई एस एम का कोई सीट नहीं था, यू आर का पैंतीस पे लगा है। और फ्रेंड्स अब जो है देख लेते हैं जनरल डिस्ट्रिक्ट एरिया का I T B P का क्या लगा है। तो जनरल डिस्ट्रिक्ट एरिया के अंदर एस टी का पैंतीस पे, ई एस एम का कोई सीट नहीं था, यू आर का चालीस पे लगा है। और फ्रेंड्स अब जो है वो एफ पोस्ट नंबर को देखते हैं तो एफ पोस्ट नंबर जो है वो असम राइफल्स को इंडिकेट करता है, ये असम राइफल्स को इंडिकेट करता है। फ्रेंड्स असम राइफल को देखें तो आपका अगर आप ध्यान से देख रहे होंगे तो बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट एरिया का एससी का कोई सीट नहीं था, एसटी का तैंतीस पे गया है, ईएसएम का कोई सीट नहीं था, यूआर का पैंतीस पे गया है। और फ्रेंड्स जनरल डिस्ट्रिक्ट एरिया की बात करें तो एसटी का पैंतालीस पे, ईएसएम का कोई सीट नहीं था और यूआर का जो है वो अड़तालीस पे गया है। अब बात कर लेते हैं फ्रेंड्स 2022 के अंदर जो है वो क्या रहने वाला है कटअप। तो फ्रेंड्स यदि 2022 की बात करें फिजिकल की कटअप से अगर यदि आपका पाँच से सात नंबर ज़्यादा है तो मैक्सिमम चांस रखिए कि आपका फाइनल मेरिट के अंदर जो है वो नाम आ जाएगा। हालांकि दो चार नंबर पे ज़्यादा है तो बहुत ज़्यादा आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि देखिए फ्रेंड्स अगर 2022 की बात करें तो यहाँ पे काफ़ी कम पच्चीस हज़ार के आसपास आपकी वैकेंसी है, जबकि 2018 की बात करें तो साठ हज़ार के आसपास वैकेंसी थी। लेकिन इस बार जो है वो कट ऑफ काफ़ी कम गई है। हालांकि इस बार जो है फ्रेंड्स नेगेटिव मार्किंग था, लेकिन फिर भी सीट कम था और इतनी कम कट ऑफ गई है। तो मैक्सिमम चांस रखिए कि आपका फाइनल सिलेक्शन के अंदर जो है वो नाम आ जाएगा और फिजिकल की आप जमकर की तैयारी कीजिए। और फ्रेंड्स यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो ये हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ये वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए। वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद।